नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों, अगर आप लोगों को आ, फिट रहना है, हेल्दी रहना है, खुश रहना है, क्योंकि खुश तभी रह रहा जा सकता है जब आप लोग फिट हो। अगर आप लोग फिट रहेंगे तो आप लोग खुश भी रहेंगे, आप लोगों की बॉडी जो है वो आप लोगों को हमेशा खुश रखेगी। तो अगर आप लोग चाहते हैं हेल्दी रहना और खुश रहना भी, तो डेफिनेटली आप लोगों को Workout पर फोकस ज़रूर करना होगा, क्योंकि ये बॉडी जो है वो एक्चुअली में Workout के लिए बनी हुई है, आप लोग कह सकते हैं। तो जिस पार्ट को हम लोग काम में लेते हैं वो पार्ट उतना ही हेल्दी जो है वो होता रहता है। एक्सट्रीम हम लोगों को काम में नहीं लेना होता। तो आज मैं कुछ Stretches बताऊंगा जिसका इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं अपनी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए। तो ये डिफरेंट टाइप्स के जो वर्कआउट्स हैं या हम लोग कहें डिफरेंट टाइप्स के जो Stretches हैं, तो इनका इस्तेमाल आप लोग अपनी बॉडी को लचीलापन देने के लिए कर सकते हैं, अपनी बॉडी को फिट रखने के लिए कर सकते हैं, स्लिम फिट रख सकते हैं और इवन आप लोग अपनी बॉडी को टोन्ड भी बना सकते हैं। तो आ, शुरू कर दीजिए। नंबर वन जो फर्स्ट Workout है, इसमें आप लोगों को फोल्ड होना है, अपने दोनों आ, तल आ, पैरों को पकड़ना है और नीचे की ओर झुकना है। इससे आप लोग जो स्पाइन होती है उसमें जो स्टिफनेस की जो प्रॉब्लम होती है उससे आप लोग बच सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम जो है बहुत सारे लोगों को होती है कि थाइस पर सेलुलाइट भी होता है। तो ये नंबर दो Workout भी आप लोग आजमा सकते हैं। अगर आप लोगों से पैर का पंजा नहीं पकड़ा जाता है तो आप लोग ऐसा कर सकते हैं कि थोड़ा बहुत जो है उसकी ओर ट्राई कर सकते हैं। तो ये Workout जो सेकंड Workout है ये भी आप लोग अल्टरनेटिव लेग्स के साथ भी कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप लोग दोनों पैरों को आप लोग जोड़ सकते हैं और दोनों हाथों को ऊपर की ओर उठाकर तीसरा Workout जो है उसमें आप लोगों को सांस अंदर खींचकर पेट अंदर लगाकर आप लोग जो है अपनी नाक को घुटनों से लगा सकते हैं। तो ये भी Workout जो है आप लोगों को स्टिफनेस जैसी प्रॉब्लम से आराम दिलाता है, बेली फैट को रिड्यूस करने में भी अच्छा आ, ये स्ट्रेच है और आप लोगों को एक स्टिफनेस जो होती है थाइस के अंदर उसको भी रिमूव करने में आप लोगों की हेल्प करता है। तो जिनको कमर में दर्द है, क्वाड्रेटस लंबोरम जिसको हम लोग बोलते हैं, वो जो आ, आ, आप लोगों का पॉइंट होता है वो इसमें फोर्थ Workout में आप लोगों की मदद करता है, वो स्ट्रेच होता है। तो तो ये फोर्थ Workout भी आप लोग कर सकते थे। अब फिफ्थ Workout है, इसमें आप लोगों को सिंपल हाथ खड़ा करना है और साइड बैंड की तरह आप लोगों को होना है। तो इसमें आप लोगों का ओब्लिक स्ट्रेच हो जाता है। ओब्लिक स्ट्रेच होता है तो कमर की जो चर्बी है वो आप लोगों की जो है वो डाइल्यूट वो हो, होने लगती है और आप लोगों की ये भी कह सकते हैं कि जो साइड की जो मसल्स हैं वो भी स्ट्रेच होती हैं। तो ये टोटल जो है फाइव Workout हुए। अब सिक्स Workout में आप लोग जो है अपनी कमर पर हाथ रखकर लेफ़्ट राइट भी हो सकते हैं, जो है फ्रंट में भी आप लोग जो है झुक सकते हैं। तो ये स्ट्रेच भी आप लोगों के लिए ज़रूरी है। बैक में भी आप लोग झुक सकते हैं, तो इससे पोस्चर जो है वो आप लोगों का ठीक रहता है। तो ये बेस्ट पोस्चर के लिए आप लोग जो है Stretches कर सकते हैं और इस Stretches से आप लोगों को आराम भी मिलता है कि आप लोगों में कहीं कमर में दर्द हो जाता है, कभी किसी को आ, कभी किसी को स्पाइन में दर्द हो जाता है, तो आप, अगर आप लोगों को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो फिजियोथेरेपिस्ट की सलाह लें। नंबर सेवन वर्कआउट्स हैं, ये आप लोग डाउनवर्ड वो डॉग पोज करते ही हैं, कोबरा पोज आप लोग करते ही हैं, तो बैक के लिए बहुत अच्छा होता है, आप लोगों की कोर मसल्स के लिए बहुत अच्छा होता है, आप लोगों की चेहरे की चमक के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो ये वर्कआउट्स भी आप लोग कर सकते हैं। अब नंबर एट वर्कआउट्स है, इसमें आप लोग थाई का Workout जो है वो शामिल कर सकते हैं। देखिए इसमें अल्टरनेटिव लेग्स जो लंजेस हैं वो आप लोग कर सकते हैं। अब ये नाइन वर्क नाइन वा Workout जो है यानी नौवा Workout जो है ये एक्सट्रीम साइड बैंड Workout है। ये Workout जो है आप लोगों को साइड की चर्बी कम करने में मदद करता है। अब बात करते हैं दसवें Workout यानी कि कोबरा पोज की। तो फ्रंट कोबरा पोज है ये और इसमें आप लोग जो है प्लांक पोज भी देख रहे हैं और साथ में आप लोग डाउनवर्ड डॉग पोज भी देख रहे हैं। तो ये Workout भी आ, बहुत अल्टी Workout है, आप लोग कह सकते हैं। अल्टीमेट वर्कआउट्स में आप लोग जो है इसको शामिल कर सकते हैं कोबरा पोज को, या हम लोग कहें आ, ये जो आसन है इसमें हम लोग जो है देखिए अगर मांसपेशियों को देखना चाहें तो कितनी सिकुड़ गई हैं पेट की मांसपेशियां, तो ये बहुत अच्छा Workout है अगर आप लोग स्ट्रेच करना चाहें तो। अब नेक्स्ट स्ट्रेच की बात करते हैं हम लोग। ये पेट के लिए बहुत अच्छा स्ट्रेच है। इसमें आप लोगों का जो कब्ज़ की समस्या होती है, जिनको गैस इत्यादि की समस्या होती है, उनके लिए ये वर्क ये स्ट्रेच जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। पेट की जो मसल्स हैं वो स्ट्रेच होने लगती हैं और आप लोगों को आराम मिलने लगता है। तो ये Stretch Workout जो है आप लोगों के पेट की जो चर्बी है, जो पेट में जो डाइजेस्टिव एंजाइम है, बॉल मूवमेंट है, उसको अच्छा रखने में आप लोगों की हेल्प कर सकता है। तो ये स्ट्रेच भी आप लोग कर सकते हैं। ये टोटल 21 स्ट्रेच हैं, 21 Stretches हैं, जिसका इस्तेमाल आप लोग डिफरेंट टाइप्स की अपनी मांसपेशियों को अच्छा रखने में, हेल्दी बनाने में कर सकते हैं। तो ये भी आप लोग कर सकते हैं। और अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट स्ट्रेच की। तो ये आप लोगों ने देखा, नेक्स्ट स्ट्रेच जो है वो पीजन आप लोग कह सकते हैं कि ये पीजन है, या हम लोग कहें कि चाइल्ड, सॉरी चाइल्ड पोज है ये आप लोगों का। और चाइल्ड पोज में कॉम्बिनेशन किया गया है कोबरा पोज को। ये देखिए, तो इसमें आप लोगों की देखिए चाइल्ड पोज में डाइजेशन जो है पेट का वो अच्छा रहता है आप लोगों का, और साथ ही आप लोगों की जो कमर की जो चर्बी है वो भी अच्छी रहती है। तो ये, ये अच्छा है आप लोगों के लिए। जो चाइल्ड पोज जो है आप लोगों के पेट की डाइजेस्टिव एंजाइम को इंक्रीज़ करता है, बढ़ाता है। कोबरा पोज जो है उनमें अच्छा जो है वो पैदा करता है। मेटाबॉलिक रेट को इंक्रीज़ करने में, मांसपेशियों को मजबूत बनाने में, मसल्स मास को इंक्रीज़ करने में भी आप लोगों की मदद करता है। अब तेरहवां स्ट्रेच देखिए आप लोगों के कंधों के लिए है, तो ये आप लोग ऐसा कर सकते हैं। आ, अब बात करते हैं फोर्टीन्स की। तो फोर्टीन्स में आप लोग लेग्स का Workout है, आप लोगों के स्पाइन का Workout है इसमें Stretches में। इसमें देखिए साइड लंजेस है, ये साइड लंजेस में आप लोग देखिए ऐसे भी आप लोग कर सकते हैं अपनी पैरों को पतला रखने के लिए, सेल्यूलाइट को रिड्यूस करने के लिए, थाइस फैट को रिड्यूस करने के लिए। 14 जो Workout है, सॉरी 16 जो Workout है, इसमें आप लोग जो है लंजेस कर सकते हैं, forward lunges, backward reverse lunges. तो इसमें आप लोग जो है अपने ग्लूट्स का Workout भी कर रहे हैं। तो ये डिफरेंट टाइप के Stretches है, जैसे कि मैंने बोला 21 Stretches है, इनको कर लीजिए। अब ये चेस्ट का हो गया, ये शोल्डर का हो गया, तो ये भी आप लोग आजमा सकते हैं। ये शोल्डर का हो गया आप लोगों के लिए, ठीक है। तो ये टोटल जो Workout है आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद है। हर एक मांसपेशियों के लिए जो है Workout ज़रूरी होते हैं। ये अब देखिए आप लोगों के थाइस के लिए हो गया, ये आप लोगों के चेस्ट के लिए हो गया। तो ये Workout जो है, ये जो स्ट्रेच है, ये आप लोगों के चेस्ट के लिए हो गया और आप लोगों के ग्लूट्स के लिए हो गया, थाइस के लिए हो गया। तो इसकी जो टारगेट मसल्स हैं इन Stretches की, वो आप लोगों के ओवरऑल बॉडी के Fitness को एक रूप देता है, ठीक है। तो ये टोटल जो वर्कआउट्स हैं, ये जैसा कि मैंने कहा पूरी बॉडी को ध्यान में रखते हुए मैंने Stretches जो है वो डाले हैं। नंबर 18 जो स्ट्रेच है वो देखिए आप लोगों का साइड बैंड की तरह ही है, लेकिन आप लोगों को इसमें दोनों हाथ जो है ऊपर जोड़ कर रखना होता है। तो इसमें आप लोगों का देखिए नीचे वाला जो लोअर बैक है वो आप लोगों का बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है, अपर बैक जो है वही आप लोगों का मूव हो रहा है। तो इसमें आप लोगों का अपर बॉडी जो स्ट्रेच है, अपर बॉडी जो मांसपेशियां हैं वो अच्छी रहती हैं। तो एक सर्कल बना लीजिए ऐसे, ये पूरा का पूरा देखिए एक सर्कल जो है आप लोग इसमें बनाते हैं। तो इसमें आप लोगों की जो कमर की जो फैट है वो रिड्यूस होने में बहुत आप लोगों को मदद मिलती है और वहाँ की मांसपेशियाँ जो है वो भी लचीली बनती हैं। अब नेक का हो गया, गर्दन का Workout है तो गर्दन को इस प्रकार आप लोग रोटेट कर सकते हैं, शोल्डर को साथ में आप लोग इस प्रकार रोटेट कर सकते हैं। इस प्रकार देखिए ये आप लोगों का आर्म पिट का भी Workout हो गया इसमें। और ये जो Workout है आप लोगों का, जैसे मैंने कहा कि कोबरा पोज को मैं बहुत अधिक जो है अहमियत देता हूँ, तो ये पोज जो है आप लोगों का बहुत अच्छा है। तो चाइल्ड पोज के साथ कोबरा पोज हो गया, डाउन फॉरवर्ड डॉग पोज के साथ कोबरा पोज हो गया। और ये जो है ये Workout है forward bend, single leg forward bend. और ये हो गया आप लोगों का एक बेहतरीन आसन, ट्वेंटी फर्स्ट आसन। और ये टोटल Workout हो गए हैं, टोटल Stretches हो गए हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद। लेकिन Subscribe करना और LIKE करना ना भूलिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।